Hello, my name is Shitiz Srivastava and this is my video blog. So Pathaan का trailer रिलीज हुआ है रिसेंटली और आज मैंने सोचा कि उसका रिव्यू रिएक्शन कर देते हैं और बात करते हैं उस बारे में कि भैया कैसा trailer बनाया हुआ है। वो trailer मैं आपको दिखाने नहीं जा रहा हूँ और मैं साथ में बैठ के देखूंगा भी नहीं। उसके पीछे कारण यह है कि यशराज बहुत ही ज़्यादा स्टिफ है अपने कॉपीराइट्स को लेके। मेरे कई videos हैं ऐसे जो मैंने बनाए थे यशराज की फिल्मों पे जो मैं अपलोड नहीं कर पाया क्योंकि उसमें यशराज फिल्म्स के फुटेज थे और वो कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट में आ जाता था। अब प्रॉब्लम यह है कि यशराज मेरा फेवरेट प्रोडक्शन हाउस है, shahrukh khan मेरे फेवरेट एक्टर रहे हैं, उनकी फिल्में देख देख कर ही मैंने बहुत cinema सीखा है। धर्मा फिल्में, धर्मा की जो शुरुआत की फिल्में थी वो देख के मैंने बहुत सारा cinema सीखा है। तो मैं उस पर film videos बनाना चाहता था पर नहीं बना पाया because of copyright infringement. Anyways, so Pathaan का trailer मैंने देखा और आप लोगों ने भी देखा होगा। तो उस pathaan trailer में अभी रिसेंटली कुछ टाइम पहले कंट्रोवर्सी हुई थी जो उसके, जब उसके गाने रिलीज हुए थे, बेशरम रंग और कुछ और गाने रिलीज हुए थे, जिसमें बार बार ये बताया जा रहा था कि वो भगवा पहने हुए हैं इसलिए वो सब कंट्रोवर्सी हुई है। मुझे लगता है भगवा वाला एंगल तो बहुत छोटा सा ही था, जो राइट विंग में किसी ने उठ-, उठाया होगा उसको बाद में ट्विटर वालों ने ज़बरदस्ती, क्योंकि वो इतना रिडिकुलस था उसको इतना ज़्यादा बढ़ा दिया उन लोगों ने। और सारा जो मुद्दा था कि उसमें deepika padukone इतने कम कपड़े पहने हुए हैं, वो गाना देखने में बिल्कुल, आ, वॉर film का गाना लग रहा है जो ऋतिक रोशन और वाणी कपूर वाला था, मतलब कॉपीड लग रहा है गाना बहुत ज़्यादा। वो मुद्दा कहीं दब के रह गया और वो भगवा वाला मुद्दा निकल के आ गया और उसको बढ़ाते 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 इतना बढ़ा दिया गया कि और कोई मुद्दा दिख ही नहीं रहा था। फिर shahrukh के ऊपर वो एंटी नेशनल वाली चीज़ें भी उड़ जाती हैं, पता नहीं क्या क्या उड़ जाता है, मुस्लिम होने की चीज़ें उड़ जाती हैं, जो मुझे लगता है कि बहुत इंटेलिजेंट चीज़ नहीं है, क्योंकि मुझे नहीं लगता shahrukh ने आज तक ऐसा कोई स्टेटमेंट दिया है जो एंटी नेशनल है या ऐसे कोई हरकत की है जो बड़ी एंटी नेशनल है। कुछ किया हो तो पता नहीं, पर वो अभी तक पब्लिक डोमेन में नहीं है। सिर्फ इसलिए कि वो एक मुस्लिम एक्टर हैं, pathaan हैं, इसलिए आप उनको टारगेट कर दो तो मुझे लॉजिक नहीं लगता है। I am a huge fan of shahrukh khan. अभी वाला shahrukh khan नहीं, वो 20 साल पुराना shahrukh khan जो था उसका मैं बहुत बड़ा फैन हूँ। अभी जो shahrukh khan है, मुझे लगता है कि इस trailer में भी अगर आप देखोगे तो shahrukh khan खुद ही कोट्स करते हुए नजर आते हैं। shahrukh khan को ऐसा लगता है, मुझे लगता है कि उन्होंने जो पहले फिल्में करी हैं, दिल तो पागल है या डी डी एल जे या कल हो ना हो, उसमें उनके डायलॉग्स बहुत पसंद किए गए, लोग उनके डायलॉग्स याद है, बाजीगर के डायलॉग्स याद हैं। तो वो कोशिश करते हैं कि वो डायलॉग्स ना उसको उसी तरह से बोले कि वो कोट बन जाए, लोग उसको सालों याद रखें। पर वो चीज़ ना आपके करने से नहीं होता है, वो आप एक्टिंग करते हो और वो चीज़ अपने आप निकल आती है। तो मुझे लगता है कि जैसे shahrukh आजकल एक्टिंग करते हैं ना, हर डायलॉग में कोट पंच मारने की कोशिश करते हैं। I don't think that works any more और it wouldn't work any time in the history of cinema, क्योंकि डेलिबरेटली जब आप वो चीज़ करते हो तो वो चीज़ कभी वर्क नहीं करेगी। john abraham के बारे में अगर मैं बात करूं तो john abraham हर film में सेम ही एक्टिंग करते हैं, which is quite right thing to do because he does not have any range, which is again a very fine thing, because जब भी बहुत सारे एक्टर्स ने बहुत सारी रेंज करने की कोशिश की है तब वो फ्लॉप हो गए हैं। You have to understand कि आपका स्ट्रेंथ क्या है, और अगर आपको अपना स्ट्रेंथ पता चल जाए तो फिर उससे ज़्यादा हिलना डुलना नहीं चाहिए। जैसे जिमी शेरगिल को अपना स्ट्रेंथ पता चल गया है कि भैया ये मेरा स्ट्रेंथ है, इसी तरीके रोल करूँगा तो मैं चलता रहूँगा। तो आप करते रहते हो उस तरह के रोल। गोविंदा ने अपने आप को अपना रेंज बनाने की कोशिश करी, भैया अच्छे खासे कॉमेडी में चल रहे थे, क्यों रोमांटिक फिल्में करनी थी तुमको, क्यों अलग तरीके की फिल्में करनी थी, एक्शन फिल्में करनी थी, जिसकी वजह से उनका करियर भी कहीं ना कहीं बर्बाद हुआ। तो हर किसी का रेंज अमिताभ बच्चन जैसा नहीं हो सकता कि आप कुछ भी करो और हिट हो जाओ, तो वैसा नहीं है सबके साथ। तो आपको अपना लिमिट समझना चाहिए और अगर आपको अपना लिमिट समझ में आ जाए और उसके हिसाब से आप काम करो तो मुझे लगता है आप ज़्यादा सक्सेसफुल हो सकते हो। trailer जो मैंने देखा उसमें मुझे deepika padukone का बहुत ज़्यादा काम होता हुआ दिख नहीं रहा है। आ, वही छोटा मोटा वही स्टोरी है। एक्चुअली स्टोरी के बारे में अगर मैं बात करूँ, दीपिका के बारे में क्या ही बात करूँ, स्टोरी के बारे में बात करूँ तो मैं इतना ही कह सकता हूँ कि जो स्टोरी है वो वैसी ही टेम्पलेट फॉर्मूला है जो इन सारी स्पाई फिल्मों का होता था कि दुनिया डेंजर में है और उस टाइम पे उसको सिर्फ एक ही आदमी बचा सकता है या फिर उसको बुलाया जाता है और वो अकेला जाता है मिशन पे और उसको एक लड़की मिलती है और फिर लड़की की से दोस्ती होती है, फिर कुछ और एलाइज मिलते हैं, फिर उसका जाके वो विलन से भिड़ता है और फिर जाके प्रॉब्लम को सॉल्व कर देता है उस डेंजर को। बेसिकली हीरोज जर्नी है जिसको आप इस्तेमाल करते हो। एक मेजर प्रॉब्लम आती है, फिर एक हीरो अराइव होता है, हीरो एलाइज से मिलता है, फ्रेंड से मिलता है, नए दोस्त बनाता है, उस चीज वहाँ से करते करते वो थर्ड एक्ट में पहुँचता है जहाँ वो विलन से एनकाउंटर करता है, फिर विलन को मारता है और लौट के वापस जहाँ से उसने शुरुआत की थी वहीं पहुँच जाता है। तो लगभग हर स्पाई film की यही स्टोरी होती है और इसमें कुछ गलत नहीं है कि आप बार बार सेम स्टोरी रखते हो, क्योंकि टेम्पलेट हर स्टोरी की लगभग सेम ही होती है। आप सिर्फ बैकग्राउंड चेंज करते हो। जैसे कांतारा पिक्चर थी, कांतारा पिक्चर का जो टेम्पलेट है वो हज़ारों बार हम हिंदी फिल्मों में देख चुके हैं, पर जो बैकग्राउंड था वो भूत कला वाला, वो बड़ा इंटरेस्टिंग था, जिसकी वजह से film इंटरेस्टिंग होती है। तो उस पर ध्यान रखना चाहिए film मेकर्स को कि आप क्या बना रहे हो। इसके अलावा film में मुझे जो वीएफएक्स था वो नॉर्मल था, हज़ारों बार देख चुके हैं, मिशन इम्पॉसिबल के टाइम से देख रहे हैं, तो कोई ऐसा नया चीज़ नहीं दिखती है। मुझे लगता है एक्शन में भी आपको ना नए नए तरीके ढूंढने पड़ेंगे। वही घूसा मारना, ये करना, वो करना, हवा में कूदना, बिल्डिंग तोड़ना, गाड़ी तोड़ना, एरोप्लेन फोड़ना, ये हज़ारों बार देखा जा चुका है। तो आपको कुछ ना कुछ नई चीज़ डिस्कवर करते रहना चाहिए, कुछ नए आइडियाज़ लेते लेके आना चाहिए, किस तरह से और एक्शन किया जाए। पर वही है, आप ब्रिज भी तोड़ रहे हो, आप एरोप्लेन पे भी लड़ रहे हो, हवा में भी लड़ रहे हो, आइस पे भी लड़ रहे हो, पानी पे भी लड़ रहे हो, लैंड पे भी लड़ रहे हो, गाड़ी के ऊपर भी लड़ रहे हो। तो जितनी भी चीज़ें हो सकती थी, मुझे लगता है इस film में इन्होंने कोशिश करी कि सब कुछ डाल दो, गाने भी डाल दो, रोमांटिक लोकेशन भी डाल दो, फाइट सीक्वेंस भी डाल दो, स्पाई भी डाल दो, दो सुपर एक्टर भी डाल दो, मतलब एक तरह से खिचड़ी बनाने की कोशिश की है कि सब कुछ इस, इस film में डाल दो। और उसके पीछे मेरे को लगता है कि जो कारण है वो है डेस्परेशन, क्योंकि shahrukh khan की बहुत टाइम से कोई हिट film आई नहीं है, तो मे बी वो कुछ ऐसा करना चाहते थे कि जिसमें वो हीरो लगे, पर he has to understand that we know that he is nearly 60 years old. It is very difficult to believe that he is acting like a youngster, which is not quite the case. चलिए देखते हैं कुछ कमेंट्स जो pathaan के trailer पे आए, क्योंकि trailer नहीं दिखा सकते पर कमेंट्स तो पढ़ सकते हैं। Leave everything behind, the last few seconds gave me goosebumps. ऐसा क्या था लास्ट फ्यू सेकंड में? वही टिपिकल चीज़ें थी, वो जय हिंद बोल दिया उसने तो आप उसमें गूज बम्स हो गए उसमें। वैसे होता है कि सोल्जर वाली जो चीज़ें होती है ना, उसमें जो देश के बारे में बात होती है ना, तो थोड़ा सा गूज बम्प आता है, अच्छा लगता है। पहली बार जब मैंने trailer देखा था ना तो मुझे trailer अच्छा लगा था, मैं झूठ नहीं बोलूँगा। बट जब सेकंड बार देखा तो फिर मुझे थोड़ी फॉल्ट दिखी। ये होता है क्योंकि मुझे एक बहुत बड़े डायरेक्टर ने एक बार ऐसा बोला था कि Shitiz कभी भी ना trailer देख के film को जज मत करना, trailer लोग बहुत अच्छा काट लेते हैं। ऐसे लोग बैठे हैं मुंबई में जो trailer कटिंग के लिए ही फेमस है, प्रोमो एडिटर जिनको बोला जाता है, trailer एडिटर जिनको बोला जाता है, वो trailer काटने के एक्सपर्ट होते हैं। वो घटिया film का भी trailer इतना अच्छा काटेंगे कि तुरंत बिक जाती है। तो ऐसे एक्सपर्ट्स बैठे हैं मुंबई में। Not interested, sorry Pathaan, outside king outside, कुछ भी। एक सोल्जर ये नहीं पूछता देश ने उसके लिए क्या किया। अच्छा डायलॉग ही लिख रहे हैं, गूज बम्स गारंटीड। लोगों को ये लाइन बहुत अच्छी लगी क्योंकि जब देशभक्ति की बात होती है ना तो इसमें हाँ ये, ये भी चीज़ कर दिया है कि देशभक्ति भी एंड में डाल दी है इतनी सारी कि आदमी को थोड़ा सा लगे यार देश के ऊपर पिक्चर है। वो मेरे ख्याल से गिल्टी कॉन्शियसनेस है आजकल सारे खान एक्टर्स का, बिकॉज उनको इतना ज़्यादा एंटी नेशनल पाकिस्तानी और ये वो बोल दिया जाता है कि उनको लगता है यार देश के ऊपर अगर कुछ नहीं बनाएंगे तो we have to prove our nationality to them. Actually you don't. अगर आप कुछ भी नहीं करोगे ना तो कुछ भी नहीं होगा। आप रिटेलिएट मत करो, उसको प्रूव करने की कोशिश मत करो। We know that you are Indian, we don't care about what other people say, we love these people. कभी कभी कोई कुछ बोल देता है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो आ, उस तरह का इंसान हो गया। मतलब मुझे ऐसा लगता है, बाकी तो जिसके दिमाग में जो चल रहा है मैं क्या बता सकता हूँ। भाई यूट्यूब क्रैश करने को थोड़ी बोला, यूट्यूब क्रैश करेगा trailer से, भाई साहब हद कर दी। Nice movie, waste fellow John, no acting skill. भाई साहब इसने तो एकदम ही बेइज्जती कर दी। वीडियो गेम, हाँ वीडियो गेम जैसा लग रहा है नहीं, हेलीकॉप्टर क्रैश करने वाले गोडाउन के अंदर जो सीन है वो एकदम थोड़ा से वीएफएक्स उसका लग रहा है वीडियो गेम टाइप का। भाई ये trailer है या सस्ता वीएफएक्स? या देखो वीएफएक्स सस्ता नहीं है ये मैं कह सकता हूँ, पर यह है कि india में किसी भी film में इतना बजट नहीं होता है कि बहुत अच्छा वीएफएक्स किया जा सके। एक एक सेकेंड के में चौबीस फ्रेम होते हैं और एक एक फ्रेम का वीएफएक्स करने में लाखों रुपया खर्चा आता है। तो तुम सोच लो करोड़ों रुपए क्यों लगते हैं, क्योंकि मेरे फ्रेंड्स करते हैं इसलिए मुझे पता है, और मैंने एक्चुअली प्राइम फोकस में जाके देखा है कि मतलब ज़रा सी चीज़ में चेंज करने के लिए वो सब फ्रेम्स मैच करने पड़ते हैं, तो बहुत डिटेल्ड काम होता है, बहुत डिफिकल्ट काम होता है वीएफएक्स का, और पैसे उतने नहीं मिलते उन लोगों को। इसलिए वीएफएक्स जो है कंपनी बहुत पैसे लेती है, एम्प्लॉयज़ को नहीं देती है, क्योंकि बहुत सारे एम्प्लॉयज़ हायर होते हैं वीएफएक्स करने के लिए, तो जिसके चक्कर में वीएफएक्स की कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा आती है। आ, पर अगर कंपनी अच्छी नहीं है तो अच्छा नहीं होता। मुझे लगता है हैदराबाद में या साउथ में तेलुगु इंडस्ट्री में बहुत अच्छे वीएफएक्स वाले लोग हैं जो कम बजट में ही बहुत अच्छा वीएफएक्स करते हैं। King is back. We want this kind of cinema. No, actually we don't. We need different kind of cinema. हर बार एक तरह की चीजें मत बनाओ। Katrina could be better for the heroine. ऐसी फिल्मों के लिए कैटरीना ही बेटर है क्योंकि इसमें एक्टिंग एक्टिंग तो करनी नहीं होती है, इधर से उधर घूमना होता है, बिना एक्सप्रेशन के डायलॉग बोलने होते हैं और टाइम पास करना होता है। सोल्जर इन टास्क that, अरे ये तो वही डायलॉग है।
जय हिंद औसम यार, I don't watch because it is not really in Kannada dubbing version. अबे होगी कन्नड़ में भी, आजकल सारी पिक्चरें पैन india होती है। I don't know why but this trailer is similar to Tiger Zinda Hai. Can someone explain, is it copy और has any connection with the movie? No, no one is going to explain you, तेरे में लाइक भी नहीं आए हैं। तो बेसिकली टाइगर जिंदा है स्पाई यूनिवर्स जो कि शुरुआत में आता है इसके, उसका ही हिस्सा है। तो बेसिकली कह सकते हैं कि टाइगर जिंदा है वॉर सब सेम ही पिक्चर है। के आर के का रिव्यू देखो भाई, वो ये वीडियो छोड़ो, के आर के का रिव्यू देखो। के आर के ने भाई साहब अच्छी खासी माँ बहन कर रखी है इस पिक्चर की, इस trailer की खासतौर पे जो रिव्यू किया है उसने बताया कि जितनी ये स्पाई यूनिवर्स की पिक्चर है सब सेम फॉर्मेट पे है, और भाई बंदा झूठ नहीं बोल रहा है, सारी पिक्चरें एक जैसी है। Super, I am waiting for this movie, I am very excited for watching this movie, I am very excited. Trailer देखने के बाद गाइस पछतार पूछता है वो pathaan, हाउस द जोश? नहीं, हाउस द जोश ने नहीं पूछा भाई, वो यूरी का डायलॉग है। कुछ भी मुझे मालूम है उसने सरकास्टिक बकवास की थी, फिर भी मैं बकवास कर रहा हूँ। I think YouTube got problem for crash network. अच्छा, कुछ कुछ लोग ना कमेंट में सेम चीज़ चिपकाते रहते बार बार। अभी अगर मैं डालूँ, ये तो मैंने डाला है न्यू कमेंट्स के बेसिस पे, अगर मैं टॉप कमेंट्स डालता ना, टॉप कमेंट्स सारे एक जैसे होते हैं। Good movies have become extinct, one more shit. हाँ, ये थोड़ा सा निगेटिव जोन में चलेगा, खैर अपनी अपनी ओपिनियन है, सबकी ओपिनियन है। Copy again Captain America Winter Soldier, ये कुछ नया लेके आए हैं कि कैप्टन अमेरिका विंटर सोल्जर जैसा लग रहा है। हो सकता है लग रहा हो भाई, मुझे तो याद नहीं है, बहुत टाइम पहले आई थी पिक्चर। भाई साहब माही गजब, अच्छा, गाली बकी है। किसने नोटिस किया रणवीर सिंह, मतलब कुछ भी कुछ भी नोटिस कर लेते हो भाई, ये सुपर डुपर मुपर वाले फैन है। ओनली थला ऑलवेज थला, थला मतलब लीडर। ये साउथ Indian फैन है लगता है कोई, शाह है shahrukh khan के। Shahrukh Khan is terrorist and John is in army, then film script is okay, but for us that is reality, because that is reality. पता नहीं क्या लिखा है। बीजी स्कोर, मैं तो ध्यान ही नहीं गया बीजी स्कोर पे, क्योंकि इतना खास था भी नहीं, पता नहीं भाई का ध्यान चला गया। लोग क्या क्या नोटिस कर लेते हैं लोग आजकल, cinema मतलब लोगों के अंदर घुसा हुआ है, सोच से भी ऊपर यानी सुपर। अच्छा 1978, ये बस वॉर प्लस टाइगर जिंदा है प्लस ढिशुम का मिक्सचर है विद जबरदस्ती का एक्शन। अच्छा बात तो वही लिखी है इन्होंने अलग तरीके से। Full support, Bollywood gonna die. अच्छा एक अच्छा कमेंट आता है, खराब कमेंट, अच्छा कमेंट, खराब कमेंट। ये trailer देखकर लगता है भक्तों का बाजार उठ गया, अब ये भक्तों पे आ गए। This is big hit blockbuster, love from Pakistan. दे, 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 देश के जितना प्यार दिखाया जाए इट्स अमेजिंग। बहुत खूब, SRK is back. Once SRK fan always SRK fan, goosebumps in the end. Who is proud to be Umaid Muslim, ये मुस्लिम वाले एजेंडा पे आ गए, वाह। अरे आज हम बोरिंग बोरिंग कमेंट एक जैसे ट्विटर पे आते हैं। ट्विटर पे भी कुछ खास है नहीं एक्चुअली, वो इसलिए क्योंकि अभी पिक्चर रिलीज हुई है ना, तो इसमें मार्केटिंग टीम बैठती है और मार्केटिंग टीम एक्चुअली अच्छे अच्छे ट्वीट्स करवाती है, जो टॉप पे जाते हैं उनको लाइक्स भी करवाते हैं, तो आईएमडीबी पे भी कमेंट्स आते हैं, तो वो सारे मार्केटिंग वाले ही होते हैं। आजकल हर वेबसाइट मतलब इंटरनेट पूरा तरह से मार्केटिंग, जो सोशल मीडिया मार्केटिंग वाले उन्होंने घेर रखा है। यू कैन नेवर नो कि कौन से ऑनेस्ट कमेंट्स है और कौन से मार्केटिंग वाले कमेंट्स है। शुरुआत के जितने भी टॉप कमेंट्स होते हैं वो सब मार्केटिंग वाले ही करते हैं और उन्हीं को लाइक किया जाता है। बहुत सारे जो खराब कमेंट्स होते हैं ना, वो यश, खासतौर पर यशराज का जो channel है, मुझे ऐसा लगता है कि वो डिलीट करवा देते हैं उसको, और उसमें कोई कोई रोकने वाला तो है नहीं, तो उसमें कोई गलत बात नहीं है। खैर एनीवेज, तो मेरा ये रिव्यू था pathaan का। अब रिव्यू था क्या था, मेरी ओपिनियंस थी तो मैंने अपनी बता दी। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय।